हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 13.5 प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं क्या है। A die is thrown 6 time, एक डाई को 6 टाइम थ्रो किया जाता है। If getting an odd number is a success, अगर डाई पे ओड नंबर आता है तो उसको हम क्या काउंट कर रहे हैं, सक्सेस। इसका मतलब इवन नंबर आएगा तो वो हमारी अनसक्सेस या फिर फेलियर हो जाएगी। What is the probability of this, this and this, हमें ये फाइंड आउट करना है। अब कोई भी डाई को रोल करते हो तो डाई के ऊपर कौन कौन सी नंबर आ सकती हैं आपकी, 1 2 3 4 5 और 6, टोटल 6 यहाँ पे सैंपल स्पेस हो सकते हैं। और ओड नंबर कौन कौन से हो गए हमारे, 1 हो गया, 3 हो गया, 5 हो गया, 3 ओड नंबर हो गई। तो यहाँ पे लिखेंगे हम there are 3 odd number, there are 3 odd numbers, odd numbers, 3 odd numbers हैं। तो हमें किसकी देखनी है, probability of success, probability of odd number या फिर हम क्या कह सकते हैं सक्सेस। सक्सेस की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, 3 ओड नंबर है, टोटल हमारे 6 हैं तो 3/6 मतलब क्या होगी, 1/2। और यहीं पे अगर मैं बात करूं अनसक्सेस की या फिर फेलियर की तो वो भी कितनी हो जाएगी, 1/2 हो जाएगी। हाफ प्रोबेबिलिटी होगी हमारी ओड नंबर आने की और हाफ प्रोबेबिलिटी किसकी होगी बच्चों, अनसक्सेस मतलब इवन नंबर आने की। अब चलते हैं अपने क्वेश्चन के ऊपर। फर्स्ट पार्ट पे देखते हैं हमारी क्या है, 5 सक्सेस ही चाहिए हमें। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ 5 सक्सेस, इसकी प्रोबेबिलिटी निकालनी है हमें। तो क्या हो जाएगी प्रोबेबिलिटी ऑफ 5, इस तरीके से लिख लेंगे, इक्वल टू 6 बार टॉस किया हमने और यहाँ 6 टाइम बोला है ना उसने डाई को थ्रो करना है और उसमें से हमें 5 टाइम सक्सेस मिलनी चाहिए, तो सिक्स सी फाइव इंटू में 5 टाइम सक्सेस मिली है तो एक बार अनसक्सेस मिलेगी। अनसक्सेस की प्रोबेबिलिटी क्या है 1/2 और सक्सेस की प्रोबेबिलिटी क्या है 1/2। ये कितने टाइम्स होगी, 5 टाइम्स। बात समझ में आई या नहीं आई? ध्यान से देखो, ये तो सिक्स सी फाइव तो हो गया हमारा कॉम्बिनेशन, अलग अलग कॉम्बिनेशन हो सकता है। मान लो पहली टाइम पे सक्सेस मिली, दूसरे पे नहीं मिली, बाकी फिर 4 पे सक्सेस मिल गई। ऐसा भी हो सकता है पहली डाई पे ही हमें सक्सेस ना मिले, बाकी 5 पे मिले। ऐसा भी हो सकता है पहली 5 पे सक्सेस मिले, 6 पे जाके अनसक्सेस मिले। तो बहुत सारे कॉम्बिनेशन बन रहे हैं। उसके लिए तो हमने सिक्स सी फाइव लगा दिया। उसके बाद एक अनसक्सेस की प्रोबेबिलिटी 1/2, 5 टाइम सक्सेस की प्रोबेबिलिटी 1/2 की पावर 5। इसको हम क्या कर लेंगे, सिंप्लीफाई। तो क्या आ गया, सिक्स सी फाइव को सिंप्लीफाई करेंगे तो एन सी आर फॉर्मूला क्या होता है, फैक्टोरियल एन अपॉन में factorial R into factorial N minus R. तो ये क्या आ जाएगा मेरे पास, 6 मल्टीप्लाई 1/2 की पावर 6, मतलब 1/2 इंटू वन बाई टू की पावर फाइव। तो ये किसके इक्वल हो गया हमारा सिक्स अपॉन में टू की पावर सिक्स कितना हो गया सिक्सटी फोर, या फिर सिंप्लीफाई करें तो कितना आ गया थ्री बाई थर्टी टू। ये प्रोबेबिलिटी आ गई हमारी किसकी, फाइव टाइम से सक्सेस की। सेकंड पार्ट पे मूव ऑन करते हैं। सेकंड पार्ट में क्या कहा है उसने, एट लीस्ट फाइव सक्सेस। ध्यान से सुनो क्या कहा है क्वेश्चन में, एट लीस्ट फाइव सक्सेसेज होनी चाहिए, मतलब कम से कम फाइव होनी चाहिए, ज्यादा से ज्यादा कितनी भी हो सकती हैं। क्लियर बात हुई, समझ में आई बात? एट लीस्ट फाइव सक्सेसेज, कम से कम फाइव होनी चाहिए, ज्यादा कितनी हो सकती हैं, सिक्स के सिक्स टाइम सक्सेस हो सकती हैं। तो यहां पे क्या लिखेंगे हम, probability of at least five success. देखो अब क्या होगी, एटलीस्ट फाइव सक्सेस मतलब फाइव टाइम्स भी सक्सेस हो सकती है और सिक्स टाइम भी सक्सेस हो सकती है, ये दोनों केस हो जाएंगे हमारे। ध्यान से सुनो बच्चों, क्या है यहाँ पे मेन चीज, यही वर्ड होता है ध्यान देने का, एट लीस्ट फाइव सक्सेस मतलब कम से कम फाइव होनी चाहिए। कम से कम फाइव में हमारी क्या हो गई, ये हो गई प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइव सक्सेसेस। ज्यादा से ज्यादा कितनी हो सकती है, छह के छह टाइम सक्सेस मिल जाए तो वो क्या होगी, प्रोबेबिलिटी ऑफ सिक्स सक्सेसेस। बस ये करना है हमें। प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइव सक्सेसेस हमने क्या निकाल ली थी, ये रही हमारे पास सिक्स मल्टीप्लाई वन बाई टू की पावर सिक्स, फिर प्लस में प्रोबेबिलिटी ऑफ सिक्स सक्सेसेस मतलब छह के छह बार हमें सक्सेस मिले तो ये क्या हो जाएगी हमारे पास यहाँ पे वन बाय टू की पावर सिक्स। यहाँ पे सिक्स सी सिक्स ले लेंगे, उसकी वैल्यू वन हो गई, तो यहाँ पे वन बाय टू की पावर सिक्स हो गई। दोबारा समझा देता हूं एक बार, ये तो होगी हमारी फाइव सक्सेस की, ये लिख दी हमने। सिक्स सक्सेस की क्या हो जाएगी, सिक्स सी सिक्स इंटू में छह के छह टाइम सक्सेस मिल रही है, सक्सेस की प्रोबेबिलिटी वन बाय टू, वन by two की पावर सिक्स। इसको सिंप्लीफाई करेंगे, ये आ गया। यहाँ पे सिंप्लीफाई कर लो इसको, वन बाय टू की पावर सिक्स कॉमन आ गया, यहाँ पे इंटू में क्या बच गया सिक्स प्लस वन, तो क्या आ गया यहाँ पे सेवन बाय टू की पावर सिक्स कितना होता है सिक्सटी फोर। ये आ गई प्रोबेबिलिटी। आगे आ जाओ थर्ड टाइम पे, थर्ड पार्ट पे, एट मोस्ट फाइव सक्सेसेस कहा है उसने, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ क्या कहा है, एट मोस्ट फाइव सक्सेसेस, मतलब ज्यादा से ज्यादा फाइव टाइम सक्सेस होनी चाहिए, ये इसकी हमें प्रोबेबिलिटी निकालनी है। अब टोटल प्रोबेबिलिटी क्या होती है बच्चों हमारी वन, टोटल प्रोबेबिलिटी क्या होती है हमारी वन होती है। उसमें से अगर मैं प्रोबेबिलिटी ऑफ सिक्स सक्सेसेस निकाल दूं तो मेरे पास एट मोस्ट फाइव सक्सेस की रह जाएगी या नहीं आ जाएगी। एट मोस्ट मतलब ज्यादा से ज्यादा पांच बार सक्सेस मिलनी चाहिए हमें, छठी बार सक्सेस मिलनी ही नहीं चाहिए। तो उस सक्सेस की प्रोबेबिलिटी को वन में से सब्ट्रैक्ट कर दूंगा, छह टाइम सक्सेस की प्रोबेबिलिटी को वन में से सब्ट्रैक्ट कर दूंगा तो मेरे पास फाइव सक्सेसेस की रह जाएगी। बस सिंपल है। देखो क्या आ गया, one minus probability of six successes क्या हो जाएगी, सिक्स सी सिक्स इंटू में वन बाय टू की पावर सिक्स।
सिंप्लीफाई कर लो, क्या आ गया वन माइनस ये वन हो गया और वन बाई टू की पावर सिक्स, तो कितना आ गया यहाँ पे one minus one by sixty four, sixty four में से वन गया तो sixty three by sixty four chances हो गए हमारे किसके, एट मोस्ट फाइव सक्सेसेस, मतलब ज्यादा से ज्यादा फाइव सक्सेस मिले। बात क्लियर हो गई क्वेश्चन की, कोई क्वेश्चन में कोई भी डाउट नहीं होगा, कोई भी प्रॉब्लम लगे आप मुझसे पूछ सकते हैं। अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students for watching Nexa classes video.